नमस्कार, आप देख रहे हैं KTR वॉइस। इस वक्त की बड़ी खबर Khetri उपखंड के रामपुरा गांव से निकल रही है, जहां की राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय के प्रधानाध्यापक पर ग्रामीणों ने बड़ा आरोप लगाया है। ग्रामीणों ने आज विरोध प्रदर्शन करते हुए विद्यालय में अध्ययनरत छात्राओं से अश्लील हरकत करने का आरोप प्रधानाध्यापक पर लगाया है। वहीं कार्रवाई करने की भी मांग की गई। ग्रामीणों ने बताया कि फरवरी 2023 में भी प्रधानाध्यापक द्वारा छात्राओं के साथ अश्लील हरकत की गई थी, तभी ग्रामीणों ने इसका विरोध प्रदर्शन भी किया था, लेकिन शिक्षा विभाग की टीम मौके पर जांच करके गई और मामले को रफा दफा कर दिया। लेकिन इस बार ग्रामीणों ने आज सुबह 10 बजे स्कूल के गेट पर आकर विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया और उच्च अधिकारियों को मौके पर ही बुलाने की मांग की, जिसके बाद तहसीलदार सुनील कुमार, मेहाड़ा थाना अधिकारी सरदारमल सहित एसीबीईओ सनोज कुमार मान मौके पर पहुंचे और कार्रवाई पूरे मामले की जांच की। ग्रामीणों ने कहा कि प्रधानाध्यापक द्वारा छात्राओं के साथ अश्लील हरकत की जा रही है। लगातार सूचना के बावजूद भी चिकित्सा शिक्षा विभाग द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। करीब साढ़े तीन घंटे तक ग्रामीणों द्वारा प्रदर्शन किया गया, जिसके बाद एसीबीओ सनोज मान ने एक आदेश जारी कर प्रधानाध्यापक को शिकायत के आधार पर सीबीओ कार्यालय में लगाया गया और स्कूल से हटाकर मामले को शांत कराया गया। वहीं अतिरिक्त मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी सनोज कुमार मान ने बताया कि जांच रिपोर्ट अग्रिम कार्रवाई हेतु उच्च अधिकारियों को भिजवा दी गई है। मौके पर जाकर स्कूल स्टाफ सहित ग्रामीणों के बयान दर्ज किए गए हैं। पूरा मामला आपको बता दूं कि राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय रामपुरा से जुड़ा हुआ है, जिसके मुख्य द्वार के सामने आज ग्रामीणों ने लगभग साढ़े तीन घंटे प्रदर्शन किया, जिसमें सरपंच से लेकर ग्रामीण जन मौजूद रहे और उन्होंने कहा कि विद्यालय में कार्यरत प्रधानाध्यापक द्वारा छात्रों से अश्लील हरकत करता है। इस संबंध में विद्यालय को विद्यालय से हटाकर अन्यत्र जगह लगा जाए और जांच करवाकर उसके खिलाफ कार्रवाई भी की जाए। ग्रामीणों ने साथ ही बताया कि फरवरी 2023 में भी ऐसा मामला सामने आया था, जिसके बाद भी प्रधानाध्यापक के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया गया था, लेकिन उस समय शिक्षा विभाग ने मामले को रफा दफा कर दिया। आज शिक्षा विभाग की टीम मौके पर जांच करने के लिए बुलाई गई और हल्का पटवारी, थाना अधिकारी, शिक्षा अधिकारी समेत कई ग्रामीण जन वही अधिकारी मौके पर पहुंचे और ग्रामीणों से समझाइश की, लेकिन ग्रामीण प्रधानाध्यापक को मांग हटाने की मांग पर अड़े रहे और आखिरकार एससीबीओ सनोज कुमार मान ने प्रधानाध्यापक को स्कूल से हटाकर सीबीओ कार्यालय में लगाया, जिसके बाद ही ग्रामीण जन शांत हुए और धरना प्रदर्शन को ख़त्म किया। तहसीलदार सुनील कुमार ने बताया कि राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय में ग्रामीणों द्वारा प्रदर्शन की सूचना मिली थी, जिसके बाद मौके पर पहुंचे और पूरे मामले की जांच पड़ताल की गई। वहीं ब्लॉक शिक्षा अधिकारी को भी इस मामले की जांच करने के निर्देश दिए गए।
हाँ।
ग्राम रामपुरा की प्रा, उच्च प्राथमिक विद्यालय में जो प्रधानाध्यापक हैं वो लड़कियों से अश्लील हरकत करते हैं। इसलिए गांव वालों ने मिलकर के प्रशासन को एप्लीकेशन किया और प्रशासन मौके पे आया, उन्हें अवगत कराया।
विरोध।
हमारी यही मांग है कि इनको तुरंत प्रभाव से यहाँ से बदली कर दी जाए।
आज ये रामपुरा स्कूल में ग्रामीणों द्वारा कोई बच्चे की शिकायत को लेकर स्कूल के आगे बैठ गए थे सारे ग्रामीण। उसकी शिकायत की जांच की गई और ग्रामीणों के बयान वगैरह लिए गए और ग्रामीणों को आश्वासन दिया गया कि इनको गुरुजी को कार्य व्यवस्था कहीं अन्यत्र लगा देंगे। आज सीबीओ कार्यालय तो इनको कार्यमुक्त करवा दिया जाएगा।